Hello friends, welcome back to this channel. दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे RblBank के लिए, बट अपनी बातचीत को स्टार्ट करने उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अगर आप चैनल को फर्स्ट टाइम देख रहे हैं, सब्सक्राइब करके bell icon को हिट कर लीजिए और Demat या Trading Account के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक देख सकते हैं। RblBank दोस्तों आज 140 140.90 के ऊपर ओपन हुआ एंड 130.45 का लो बना चुका है और 141.75 का हाई है। अगर हम आज देखें तो इसका, इसके अंदर काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे बाइंग दिखाई दे रही है 133.90 के लेवल के आसपास, राइट। 132 से 133 के बीच में काफ़ी बाइंग हमें देखने को मिली। अगर हम दोस्तों देखें अभी तक जो टोटल वॉल्यूम है तो सिक्सटी लाख सिक्स करोड़, सिक्सटी नहीं, six crore five lakh thirty five thousand five hundred eighty five. अगर हम इसके 52 वीक लो की बात करें तो 130.20 का और हाई है 274.30 का। तो दोस्तों जैसा कि आपको पता है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने, RBI ने RblBank के बोर्ड के अंदर एक बहुत इंपॉर्टेंट चेंजमेंट किया और जैसे ही इसने चेंजमेंट किया उसके अगले दिन मंडे को ये बैंक 23.2% धड़ल्ले से गिर करके अपना 52 वीक लो बनाया, राइट। और अगर आप देखें तो इसको लेकर के अलग-अलग लोगों की अलग-अलग तरीके की राय निकल के आने लगी, क्योंकि बैंक ने, RBI ने ये चीज़ क्लियर कट बताया ही नहीं था कि ये क्यों किया है, राइट। ये अलग बात है कि अगले दिन जो है RBI ने ये बस बताया कि बैंक की फाइनेंशियल्स काफ़ी अच्छे हैं, बैंक हेल्दी फाइनेंशियल्स के साथ काम कर रहा है। और यहाँ पे जो विश्ववीर आहूजा, आहूजा इनका नाम है, जिनको ये सीईओ के रूप में थे, बेसिकली इनको लीव पे, छुट्टी पे भेज दिया गया है, some due to some medical concerns, medical reason, medical reason की वजह से इनको छुट्टी पे भेज दिया गया है और इनकी जगह पे इंटरिम एमडी और सीईओ के रूप में राजीव आहूजा को, आहूजा को अपॉइंट किया गया है। राजीव आहूजा को ये भी नहीं पता था कि इनके साथ मतलब क्या हो रहा है, क्या गवर्नेंस रिलेटेड कोई इन्वेस्टिगेशन है किसी मेंबर के खिलाफ या don't know, इनको कुछ पता नहीं था, राइट। तो दोस्तों अब बाहर बात जो निकल के आ रही है वो ये है कि RBI ने यहाँ पे अ, बताया है या ये बात पता चली है कि RblBank के अंदर जो मेन दिक्कत है वो 300 करोड़ रुपए के लोन को है लेकर है, यानी 300 करोड़ रुपए के लोन को सैंक्शन किया गया था RblBank के द्वारा और इसी को लेकर के एक बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क है, क्योंकि RBI इसी की इन्वेस्टिगेशन काफ़ी दिनों से कर रहा था और उसको जब information नहीं मिल रही थी तो वो इसने ऐसा कदम उठाया है। अब देखिए यहाँ पे रुपीज़ थ्री हंड्रेड, यहाँ पे देखिए आर्टिकल के अंदर मेंशन है rupees three hundred crore loan at the heart of RBI bank mystery, right. तो ये बहुत बड़ा क्वेश्चन है क्योंकि RBI जो है 2018 के अंदर ये बेसिकली लोन जो है सैंक्शन किया गया था rblbank के द्वारा, एक कंसोर्टियम केस का पार्ट होने होते हुए ये लोन सैंक्शन किया गया था और RBI इसको लगातार छानबीन करता है, कर रहा है कि ये लोन का ये बैंक के लोन पोर्टफोलियो को लेकर के रिस्क डिपार्टमेंट से बातचीत लगातार कर रहा है, कई महीनों से कर रहा है, लेकिन उसको कुछ information नहीं मिल पाई, जिसकी वजह से ये इमीडिएट स्टेप लेना पड़ा है बैंक को। वैसे भी आपको पता है rblbank के नॉन परफॉर्मिंग रेशियोज़ में थोड़े सी इंक्रीमेंट हमें ज़रूर देखने को मिला था Q2 के अंदर Q1 के रिस्पेक्ट में और Q2 के अंदर Q2 के रिस्पेक्ट में ईयर ऑन ईयर बेसिस पे, वो हम लोग ऑलरेडी जान चुके हैं। आ, मैंने आपसे ऑलरेडी वो सब डिस्कस कर लिया है, तो इस वीडियो में वो सब डिस्कस नहीं करेंगे, बस इतना ही बताना था। ये मेन प्रॉब्लम 300 करोड़ रुपए के लोन को सैंक्शन करने में जो बोरोवर है उसको लेकर के RBI बहुत ही ज़्यादा यू नो इन्वेस्टिगेशन कर रहा है और ये इन्वेस्टिगेशन कई दिनों से चल रही है, कई महीनों से चल रही है, तो ये स्टेप लिया। अभी तो यही पता है, बाकी इसके पीछे और भी कारण हो सकते हैं रिस्पॉन्सिबल, क्योंकि एक सिंगल कारण इतना बड़े फैसले के लिए रिस्पॉन्सिबल मुझे लगता है कि नहीं हो सकता, या हो भी सकता है, और भी कारण मुझे लगता हो सकते हैं, लेकिन जैसे जैसे चीज़ें पता चलेंगी हम उसको आगे डिस्कस करते रहेंगे क्यूमुलेटिव बेसिस पे। Okay friends, take care.